पाकिजान की समर्थन में नारे लगाने वाले आरूपी को मद्यप्रदेश हाइकोट ने इस सशर्थ जमानत देती है हाइकोट ने अपने आदेश में कहा याची का करता कुछ जमानत दी गई है लेकिन उसे हर बहीने के पहले और अंतिम अंगरवार को अपने नजदीक पुरिस्थाने जाना होगा वहाँ पर अपनी पसिती दर्ज करानी होगी साथी भारत के राष्टे अद्वज तिरंगे को सलामे देते हुए कीस बार भारत माता की जै कहना होगा राइसिन जिले के रहने वाले फैजल और फैजान ने पाकिस्तान के पक्ष में नाले लगाए थे इस मामने पर 17 मैं 2024 को भुपाल के मिसरौत पुरे स्थाने में फैजर के खिराफे फायर दर्ज की गई थी जांच की बार ट्राइल कोट में चार्शीर भी पेश की गई थी अब जबलपुर हाई कोट ने 50,000 के मुचलके पर सर्शर्ट जमान देती है संजीव चौतरी हमारे समवाता मारे साथ जुर रहे हैं इसी खबर पर जानकारी के साथ संजीव अब कोट से तो जबान पिल गए है लेकिन पहले और चौते मंगलवार को जो सर्श्ट रखी गई है कि भारत माता की जै बोलना होगा ते रंगे को सरामे देते हुए उसके बारे में आप से चाहेंगे क्या कहा गया कोट से विसार से पने फैसल में ये फैजान एक अपरादी प्रवर्टी का आदमी है इसके उपर पहले से ही बारा से अधिक अपरादी क्मामले चल रहे हैं और इसने जानबूच के यह अपराद किया था जिसमें एक जलूस के दोरान भारत विरोधी नारे लगाए और पाकिस्तान जिन्दाबाद इन नारे लगाए थी उसके बादी है मदपरदेश हाई कोट की इस बात पे आया था कि उसने ऐसा कोई कृत नहीं किया है और इसके खिलाब कोई सबूत नहीं है इसलिए उसे जमानत दे दी जाए लेकिन मदपरदेश हाई कोट में सरकार की तरफ से जो वीडियो पेश किये गए है उसमें नारे लगाते हुए दिख रहा था तो फैजान की इस मांग को निरस्ट करते हुए की केस खत्म किये जाए लेकिन जमानत दे दी गई है जमानत के साथ हर मंगलवार पहले और चौथे फैजान को थाने पहुचना होगा जो बोपाल का मिस्रो थाना है वहाँ पर और 21 बार भारत माता की जै के नारे लगाने होंगे और तरंगे को सिल्यूट करना होगा इस तरह से हाई कोट ने शशर जमानत दिये लेकिन कोट में ये भी कहा है कि जो निचली अदालत है उसमें या मामला भी चलता रहेगा या सिर्फ एक जमानत दी गई है शुक्रिया असन जीव आपको जानकारी के रहा है